स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले पहले Deepika जी से बात करते हैं कि इन्होंने अपनी बेसिक क्वालिफिकेशन bscnursing कहाँ से किया। तो Deepika जी आप बताइए कि आपने bscnursing का कोर्स कहाँ से किया,
हाँ, सर मैंने मेरी बीएससी SAFDARJUNG हॉस्पिटल से किया है, 2022 में मैं, मैंने कंप्लीट किया है। और
आपने प्रिपरेशन कब स्टार्ट करी?
हाँ, मैंने प्रिपरेशन मैंने सीनियर्स से थोड़ा बात किया था तो मेरे को इस कोचिंग के बारे में पता चला था, nursing experts के बारे में। उन्होंने मेरे को काफ़ी अच्छा फीडबैक दिया था, इसलिए मैंने ज्वाइन किया था nursing experts को। ऑनलाइन बैच मार्च 22 में मैंने ज्वाइन किया था।
कोचिंग आपने ऑनलाइन ली है, पूरा का पूरा आपने जो हमारा कंप्लीट कोर्स पैकेज है वो लिया है। फोर्थ मतलब आपने फोर्थ ईयर के अंदर ही ज्वाइन कर लिया था। तो Deepika जी ने जो प्रिपरेशन स्टार्ट करी थी वो बहुत ही टाइम से, सही टाइम से स्टार्ट करी थी। और इन्होंने जैसे ही फोर्थ ईयर के अंदर ये आए तो फोर्थ ईयर के तुरंत आने के बाद ही उन्होंने अपनी प्रिपरेशन है वो स्टार्ट कर दी। तो क्या प्लान था आपका स्टडी को लेके? 2022 के अंदर जो आपका norcet हुआ था उसके अंदर आपकी 6000 रैंक थी और सडन एकदम जंप आपने 2023 के अंदर किया कि दो छः हज़ार रैंक से सीधा आप ऑल इंडिया टॉप। तो क्या आपका स्टडी प्लान था, कैसे कैसे आपने प्लानिंग करी थी, क्या आपके आवर्स थे,
हाँ, सर मैं खुद ही सरप्राइज़ थी कि मेरी ये ए आई आर वन आई है। तो मैंने एंड में मतलब फोर्थ ईयर के एंड में मैंने प्रिपरेशन स्टार्ट कर दी थी मार्च में। तो उस टाइम पे कुछ ऐसा मतलब सिचुएशन थी कि मैं उस टाइम पे पूरा अपना हंड्रेड परसेंट दे नहीं पाई थी। तो उस टाइम पे मेरी रैंक आप सबको पता है सिक्स थाउजेंड वन ट्वेंटी सिक्स आई थी। और उसके बाद मैंने उस टाइम पे मैंने सारे लाइव क्लासेस मैं लेती थी, मैंने नोट्स प्रिपेयर, प्रिपेयर कर लिए थे, पर मैं अपना रिवीजन को इतना टाइम नहीं दे पाई थी। जब अब की बार मैंने जब स्टार्ट किया, आपको मेरे को हो था कि अब तो मुझे करना ही है, तो अब की बार जब मैंने प्रिपरेशन स्टार्ट की तो मैंने पहले जो मैंने क्लासेस ले ली थी, मैंने पहले अपने नोट्स से थ्योरी पूरी अपनी कंप्लीट की और उसके बाद साथ साथ जैसे मेरा सिस्टम वाइज होता जाता उसके साथ मैं एमसीक्यू करती थी। और
डेली कितने आवर्स आप पढ़ाई करते थे, कितने आवर्स आप सेल्फ स्टडी करते थे या क्लासेस के बाद में कितने आवर्स आप पढ़ाई करते थे? क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स होते हैं जिनका टाइम टेबल सेट नहीं हो पाता है, तो सबसे बड़ी जो समस्या होती है स्टूडेंट्स के सामने वो ये होती है कि टाइम टेबल को कैसे मैनेज करें। तो आप अपना टाइम टेबल है वो कैसे मैनेज करते थे?
मैं एक्चुअली मैं सुबह लाइब्रेरी चली जाती थी। मेरे को पता था कि घर पे मैं इतना अटेंटिवली अपनी क्लासेस नहीं ले पाऊँगी और नहीं स्टडी हो पाएगी, तो मैं सुबह लाइब्रेरी चली जाती थी। लगभग आठ बजे से मैं शाम तक छः बजे तक लाइब्रेरी रहती थी, तो लगभग आठ नौ घंटे मैं पढ़ लेती थी। और यही था कि मैं, मेरे को था कि पहले मैं अपनी थ्योरी को क्लियर करूँगी। थ्योरी कंप्लीट मैंने अच्छे से किया है, मतलब यहाँ के जो टीचर्स पढ़ाते हैं उनके नोट्स सफिशिएंट है, मतलब आपको कंसेप्ट्स क्लियर करने में काफ़ी हैं वो। और फिर मैं सिस्टम वाइज अपने थ्योरी के साथ और एमसीक्यू प्रैक्टिस करती थी।
पर डे कितने क्वेश्चंस आप करते थे? क्योंकि एमसी थ्योरी क्लासेस के साथ साथ में या थ्योरी के साथ साथ में एमसीक्यू की प्रैक्टिस होना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो पर डे आप कितने क्वेश्चंस करते थे?
जब क्लासेस चल रही थी तो मैं मतलब जैसे क्लासेस होती थी, आज की क्लास हुई तो मैं उसके साथ कुछ कुछ क्वेश्चंस कर लेती थी, मतलब जितना कवर किया मैं उतना क्वेश्चंस कवर करती थी अपना। और उसके बाद जब मेरा हो गया था क्लासेस तो मैं क्वेश्चंस काफ़ी, कभी तो ऐसा होता था कि मैं बहुत मतलब सही से क्वेश्चंस कर लेती थी, लगभग 500-600 तक कर लेती थी मैं एक दिन में। और कभी-कभी मतलब अगर थ्योरी के लिए ज़्यादा टाइम देती थी तो 200-300 तक मतलब क्वेश्चंस करने होते थे मेरे को।
कुछ आप स्टूडेंट्स को बताएंगे कि टाइम टेबल को कैसे सेट करना चाहिए?
अम, मेरे हिसाब से आपको थ्योरी को काफ़ी टाइम देना, पहले अपने कंसेप्ट्स क्लियर करने में ज़्यादा ध्यान देना है और साथ-साथ क्वेश्चन प्रैक्टिस तो करनी ही है। और आप स्केड्यूल बना सकते हो अपना कि कितना टाइम आपको थ्योरी को देना है, कैसे क्वेश्चंस को देना है, मतलब क्योंकि किसी एक चीज़ को छोड़ के तो चल नहीं सकते हैं, दोनों की ज़रूरत है। हाँ।
तो अकॉर्डिंग टू मैम कि ऐसा नहीं है कि आप सिर्फ थ्योरी पढ़ते रहे, आपको एमसीक्यू भी करने बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि जब तक आप एमसीक्यू नहीं करेंगे तब तक आपको ये नहीं पता लगेगा कि आपकी थ्योरी की प्रिपरेशन कैसी है। तो आपको अपने सेल्फ असेसमेंट के लिए एमसीक्यू प्रैक्टिस करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं जो थ्योरी के पीछे ही लगे रहते हैं, वो एमसीक्यू प्रैक्टिस वगैरह नहीं करते हैं। तो अगर आपको ये जानना है कि भाई मेरा कॉन्सेप्ट क्लियर हो रहा है कि नहीं हो रहा है, या मेरा क्या प्रिपरेशन है, किस लेवल की प्रिपरेशन है, तो उसके साथ साथ में आपको पर डे 500 टू 600 जो क्वेश्चन है वो आपको सोल्व करने चाहिए। और एक बात इन्होंने बहुत अच्छी बोली कि आपको कॉन्सेप्ट क्लियर करना चाहिए। जब तक आपका कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होगा तब तक आपका क्वेश्चंस है वो आपके सोल्व नहीं होंगे। तो रटाफिकेशन आपको नहीं करना है, जो करना है वो कॉन्सेप्ट क्लियर करना है। अगर आपका कॉन्सेप्ट क्लियर है तो आप किसी भी लेवल का कैसा भी क्वेश्चन है वो सोल्व कर सकते हैं। nursing expert को, अ, nursing expert को लेके आपके क्या एक्सपीरियंस है, कैसा रहा आपका?
हाँ, nursing experts की मैंने तो ऑनलाइन कोचिंग ली थी। खैर यहाँ के फैकल्टी इतने सही हैं कि आपको मतलब लगेगा नहीं कि ऑनलाइन कोचिंग ले रहे हो या फिर कोई कमी रह रही है, नहीं, वो लोग बिल्कुल आपको इन डेप्थ पढ़ाते हैं। जैसे कि सारे एम एस एन के फैकल्टी हैं, जबर सर हैं और भरत सर हैं और काफ़ी और काफ़ी टीचर्स हैं सारे एम एस एन के। हमारे जो रेस्पी रेस्पिरेटरी सिस्टम है, कार्डियो सिस्टम है, सारा बहुत अच्छे से मतलब इतना कवर कर देते हैं कि आपको कहीं भी और से आपको रेफरेंस करने की ज़रूरत नहीं है। उसके साथ एम सी क्यू प्रैक्टिस करनी है और ऐसे ही फंडामेंटल्स का भी सर बहुत क्लियर करा देते हैं आपको। जैसे हमने नर्सिंग हमने कॉलेज से तो पढ़ा ही है, पर हमको उतना कंसेप्ट क्लियर नहीं होते जहाँ जितने ही हाँ के मेरे हुए हैं सर, मतलब टीचर्स ने जैसे पढ़ाया ना कि हाँ ऐसा लगा बिल्कुल शुरुआत से अच्छे से पूरा उन्होंने पढ़ाया हमें।
मोस्ट ऑफ स्टूडेंट्स को ऑनलाइन क्लासेस को लेके बहुत डाउट्स रहते हैं कि ऑनलाइन क्लासेस से इतनी इफेक्टिव नहीं रहती है और ऑफलाइन ज़्यादा इफेक्टिव होता है। तो आप बताइए कि ऑनलाइन क्लासेस इफ़ेक्टिव है या नहीं है, या आपने ऑनलाइन क्लासेस के साथ साथ में कैसे स्टडी को मैनेज किया?
ऑनलाइन और ऑफलाइन में ये तो है ही कि ऑफलाइन मतलब ज़्यादा आप अटेंटिवली देख सकते हो, पर ऑनलाइन का यहाँ का ये सिस्टम बहुत सही है कि ये लोग मतलब जैसे काफ़ी कोचिंग्स में होता है कि वो ऑफलाइन क्लास ले रहे हैं और साथ में यूट्यूब वो चला दिया उन्होंने और ऐसे ही हो रही है। पर हम यहाँ पे nursing experts में जो क्लासेस होती हैं वो एक्सक्लूसिवली मतलब ऑनलाइन के लिए ही हो रही होती हैं, वो ऑफलाइन में नहीं होता। मतलब वन टू वन इंटरेक्शन है, हमारा चैट सेक्शन है, उसमें हम अपने डाउट्स भी क्लियर कर सकते हैं। मैं ऑनलाइन ही क्लास लेती थी क्योंकि मेरा डिस्टेंस प्रॉब्लम था, तो उसके लिए मैं लाइब्रेरी जाती थी और मैं लाइव क्लासेस को ही ज़्यादा प्रेफरेंस देती थी। और अगर आपको कोई डाउट है तो आप पूछ सकते हैं। काफ़ी टीचर काफ़ी टीचर्स बहुत अच्छे से काफ़ी अच्छे से क्लियर करते थे आपके सारे डाउट्स को।
कंटेंट आपने कहाँ से प्रिपेयर किया? क्योंकि कंटेंट को लेके स्टूडेंट्स बहुत ज़्यादा रहता है कि हमें कंटेंट कहाँ से प्रिपेयर करें, क्या पढ़ना चाहिए हमारे को, तो उसके बारे में आप थोड़ा डिटेल में बताइए कि आपने कंटेंट्स कहाँ से प्रिपेयर किया, कंटेंट का बहुत बड़ा रोल होता है।
मैंने सर कंटेंट तो यहीं से जो टीचर्स ने पढ़ाया वही लिया था। मतलब इतना उन्होंने इतना सफिशिएंटली पढ़ा दिया था कि मेरे को और कहीं से रेफरेंस की ज़रूरत ही नहीं थी। और मतलब ज़्यादा रेफरेंस मतलब ये ठीक है, अगर आपके पास ज़्यादा टाइम है तो आप आप रेफरेंस मतलब और दे सकते हो, पर सर इतना पढ़ा अच्छा पढ़ाते हैं यहाँ पे फैकल्टी, मतलब वो इतना इन डेप्थ पहले ही आपको पढ़ा देते हैं कि आपको और कहीं जाने की ज़रूरत ही नहीं है। थ्योरी काफ़ी अच्छे से कराते हैं, काफ़ी इन डेप्थ कराते हैं।
तो एज पर Deepika की जो टीचर्स ने कंटेंट दिया है, जो नोट्स दिए हैं, nursing experts के जो नोट्स हैं, वो इनफ है। इसके अलावा आपको अलग से कहीं से प्रिपेयर करने की ज़रूरत नहीं है। बहुत सारे स्टूडेंट्स क्वेश्चन कर रहे हैं कि मैम से आ, पूछ के बताइए कि मैम ने एमसीक्यू के लिए कौन सी बुक प्रीफर करी थी, क्योंकि बहुत सारी बुक्स मार्केट के अंदर अवेलेबल है। ठीक है, बच्चे बहुत कंफ्यूज रहते हैं कि कौन सी बुक लें कौन सी नहीं लें, सब लोग डिफरेंट डिफरेंट रिकमेंड करते हैं। तो आप बताइए कि आपने कौन सी बुक रेफ़र करी थी और उसके कितने एमसीक्यूज़ किए थे या कैसे करते थे आप?
आ, मैंने जब स्टार्ट किया था तो मैंने पी आर यादव ही देखी, पी आर से ही किया था ताकि हमारा वो हो जाए, जो बेसिक्स है उससे मैं मेरे क्लियर हो जाते। तो मैंने पी आर यादव मेनली उसी से किया है और कुछ कुछ क्वेश्चंस मैंने मतलब उससे भी सॉन्डर्स से भी कर लिए हैं, किए हैं, पर मेनली मैंने पी आर यादव ही किया है। तो आप मतलब ज़्यादा बुक्स के चक्कर में इधर उधर भागने से अच्छा तो मेरे हिसाब से एक बुक को आप अच्छे से करें ये है। तो मैंने पी आर यादव को ही ज़्यादा <laughs> प्रेफरेंस दिया।
तो आप सबने सुन लिया होगा, मैम ने जो बुक रेफर करी थी वो पी आर यादव की करी थी, मेनली वॉल्यूम सेकंड मैम ने प्रीफर किया था। और एक बात इन्होंने बहुत अच्छी बोली है कि आप क्वांटिटी पे फोकस ना करें, क्वालिटी पे फोकस करें। आप बुक चार बुक करने से अच्छा है कि एक बुक आप इतने अच्छी तरीके से करें कि वो आपको एक अच्छा रिजल्ट दे। तो मल्टीपल बुक्स पढ़ने से अच्छा है कि एक बुक आप अच्छी पढ़ें। 2021, 2022 और 2023 ये तीन टॉपर्स हैं, तीनों आपके SAFDARJUNG कॉलेज से पास आउट हैं। और इन तीनों का रिव्यू एक ही है कि इन्होंने पी आर यादव के अलावा किसी बुक को रेफर नहीं किया। स्टूडेंट्स के लिए आप क्या मैसेज देना चाहेंगे जो अभी प्रिपेयर कर रहे हैं, क्योंकि आपकी बार का जो रिजल्ट आया है वो बहुत अनएक्सपेक्टेड है कि स्टूडेंट्स का 50% ही स्कोर नहीं हो पाया, और इस बार का पैटर्न भी थोड़ा सा चेंज था, सीनियरो बेस्ड क्वेश्चंस आए थे, तो वो आपने कैसे किए? और जब आपने तीन घंटे वो पेपर सोल्व किया तो उस टाइम में आपने वो पेपर कैसे अटेम्प्ट किया? ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि इसके ऊपर सारा डिपेंड करता है। छः महीने, आठ महीने, एक साल से आप कैसी प्रिपरेशन कर रहे हो वो मायने नहीं रखता है। अगर आपने तीन घंटे अच्छे से वहाँ पे नहीं दिए या उसको सही से मैनेज नहीं किया तो वो जो थ्री आवर्स का पेपर था, वन एटी मिनट्स का टाइम था, वो आपने कैसे मैनेज किया? और आपकी 2022 के अंदर 6000 रैंक थी और अब आपकी ए I R one है, आपने नेगेटिव मार्किंग पे कैसे कंट्रोल किया कि 6000 से वन पे आप आए, ये कैसे आपने मैनेज किया? नेगेटिव मार्किंग को लेके बहुत ज़्यादा स्टूडेंट्स हैं वो कंफ्यूज रहते हैं, कॉन्शियस रहते हैं कि कैसे कंट्रोल करें, कैसे कंट्रोल करें। बहुत सारे स्टूडेंट्स के तीन अटेम्प्ट्स हो जाते हैं, दो हो जाते हैं, चार हो जाते हैं, फिर भी उनके मार्क्स हैं वो कभी एक मार्क्स कभी दो मार्क्स, और नेगेटिव उनका कंट्रोल नहीं हो पाता। तो आपने वो कैसे किया? सबसे बड़ा ज़रूरी तो ये जानना ज़रूरी है कि नेगेटिव पे आपने कैसे कंट्रोल किया, कौन सा मेथड आपने अपनाया, ये बताइए आप, कौन सी टेक्निक आपने बताई?
हाँ, मेनली नेगेटिव कंट्रोल करने के लिए तो मैंने जब सर ने हमें एक टेक्निक बता रखी है कि आपको क्या करना है, पहले जो क्वेश्चंस जो आपको ऐसा लगता है हंड्रेड परसेंट छोड़ोगे, हाँ भाई ये तो इसका यही आंसर होगा, यही बिल्कुल श्योर हो आप, तो पहले उसको अटेम्प्ट करना है। फिर उसके बाद अगर आपको दो में वो कन्फ्यूजन है तो उसके बाद उनको अटेम्प्ट करो, और आपको ऐसा लग रहा है कि इस एक नहीं, ये नहीं है, बाकी तीन में कन्फ्यूजन है, तो सर ने बोला था कि ये मेनली आप अवॉइड ही करो, अगर आपके क्वेश्चन हो नहीं रहे हैं तो अलग बात है, वरना आपको फालतू में अटेम्प्ट करके फ़ायदा नहीं है, क्योंकि नेगेटिव में जाएगा और बेकार रिजल्ट होगा।
तो बेसिकली आपने एलिमिनेशन जो मेथड है वो यूज़ किया है।
एलिमिनेशन, हाँ एलिमिनेशन मेथड तो यूज़ करना ही है क्वेश्चन सोल्व करते वक्त तो सर सारा कि हाँ कौन सा नहीं होगा, ये तो अपना थ्योरी से हो जाता है। और जो ये सिनेरियो बेस्ड क्वेश्चंस थे ये मेनली मतलब अगर आप अपना थ्योरी को सही से पढ़ोगे, कंसेप्ट्स को अपना सही से अगर अप्लाई करोगे पढ़ते वक्त, तो समझोगे समझोगे तो कुछ था खास मतलब के सिनेरियो में ऐसे कोई दिक्कत होने की बात नहीं है। बाकी
बहुत सारे स्टूडेंट्स पूछ रहे हैं कि आपने कितने क्वेश्चंस अटेम्प्ट किए?
आ, मैंने 165 क्वेश्चंस अटेम्प्ट किए थे, बस 165 किए थे।
मैम ने 165 क्वेश्चंस अटेम्प्ट किए थे। Thank you Mukund Meghwal ji. कितने क्वेश्चन अटेम्प्ट किए? तो सिमरन मैम, वो तो मैम ने बता दिया है कि 165 क्वेश्चन अटेम्प्ट किए थे, और हमने भी जब प्री सेशन आपके लिए थे उसके अंदर भी सारे टीचर्स ने आपको यही बताया था कि नेगेटिव मार्किंग कैसे कंट्रोल करनी है और कितने क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं, तो उसके हिसाब से इन्होंने 165 अटेम्प्ट किए हैं। आपने पेपर जब अटेम्प्ट किया था उस पेपर को कितने पार्ट्स में डिवाइड करके या कैसे अटेम्प्ट किया, सिंगल शॉट में किया या आपने पहले के, ये थोड़ा सा आप बताइए कि और कितना टाइम आपने लिया? तो बहुत सारे स्टूडेंट्स से टाइम मैनेजमेंट नहीं हो पाता, तो वो तीन घंटे का टाइम आपने कैसे मैनेज किया?
हाँ हाँ, मैंने पहले यही यही शुरू किया था कि मैं अपने जो मेरे को क्वेश्चंस आते हैं वो करती जाऊंगी, और मैंने सोचा था कि मैं तीन तीन बार मैं वो करूँगी रिव्यू, मतलब First टाइम मैं अपने वो करूँगी, दूसरी बार में जो करूँगी, पर अब की बार टाइम मैनेजमेंट सर सही में बहुत मुश्किल हो रहा था क्योंकि पेपर ऐसा था। तो First टाइम पे मैंने यही किया था कि मैं छोड़ती जा रही थी, जो मेरे को डाउट था मैं छोड़ती जा रही थी। दूसरी बार में मैंने सही से जो जो मेरे को डाउट थे वो सारे क्वेश्चन अटैम्प्ट किए। उसके बाद मैं ज़्यादा अब की मतलब ठीक था, आप यही करो कि आप जल्दी मतलब जो आपको आते हैं पहले वो करो, डाउट वाले आप बाद के लिए छोड़ दो, क्योंकि अभी जो जिसमें आपको डाउट अगर उसको ही पढ़ते जा रहे हो बार बार तो आपके जो आगे आ रहे होंगे वो और नहीं हो पाएंगे। तो एक क्वेश्चन पे ज़्यादा टाइम लगाने से कोई फ़ायदा नहीं है, अगर लेंदी क्वेश्चन तो उसको बाद में के लिए छोड़ दो, अभी क्यों टाइम वेस्ट करना है, मतलब पहले अपने छोटे छोटे क्वेश्चंस को ऐसे करना है।
आपका कौन सा अटेम्प्ट था? सेकंड अटेम्प्ट था।
जी, मेरा सेकंड अटैम्प्ट था।
मैम का सेकंड अटेम्प्ट था। प्रतिभा जी, अशोक चौधरी जी ने पूछा है कि एग्जाम में माइंड सेट कैसे किया आपने?
माइंड तो खैर सेट ही था, मतलब आपको पता है कि आपको पेपर ही देना है तो मतलब कैसे क्या सेट <laughs> करना है मतलब।
मतलब माइंड सेट का इनका मीनिंग है कि कैसे आपने चीज़ों को कंट्रोल किया, टाइम मैनेजमेंट ले लो, ये सारी चीज़ें, ठीक है। एक कई बार आ, ऐसा होता है कि जब पेपर स्टार्ट होता है तो कुछ क्वेश्चन ऐसे काउंटर होते हैं कि वो बच्चों को आते नहीं हैं, तो उनको ये लगता है कि यार पेपर बहुत ज़्यादा टफ है, ठीक है। जैसे स्टार्टिंग में आपको भी कुछ क्वेश्चन ऐसे मिले होंगे या लेंथी क्वेश्चंस मिले होंगे, तो आपके माइंड के अंदर भी थॉट आया होगा कि यार ये तो बहुत ज़्यादा लेंथी है या बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट पेपर है, इसको कैसे मतलब वहाँ तक आप कैसे पहुँचे। तो ये उनका कहने का मीनिंग ये है, क्योंकि मेरे जैसे जो कमज़ोर बच्चे होते हैं ना, उनको आठ दस स्टार्टिंग में क्वेश्चन मिल जाए ना, ऐसे <laughs> जो डिफिकल्ट वाले मिल जाए तो उनको लिए तो पेपर बहुत आगे का अटेम्प्ट करना बहुत मुश्किल, कॉन्फिडेंस उनका लूज हो जाता है। तो वो जब आपको काउंटर हुए होंगे तो आपने कॉन्फिडेंस को कैसे मेंटेन किया, वो बहुत ज़रूरी है।
हाँ हाँ, मेरे साथ भी ऐसा ही हुआ था। मेरे को, मेरे शु-, मुझे शुरुआत में ही ऐसे क्वेश्चन आ रहे थे कि भाई मेरे को नहीं आ रहे, तो मैं उनको छोड़ती जा रही थी क्योंकि मेरे को पता था कि अब मैं इनको लेके बैठी रहूँगी तो आगे मेरे को दिक्कत होगी, तो मैं उनको छोड़ती जा रही थी कि हाँ ठीक है जो आ रहा है वो करना है, पहले इनको छोड़ देती हूँ। और भाई यही था कि अच्छे से अपना जो आते हैं मेरे को वो करूँगी, और तो कुछ नहीं था। माइंड कॉन्फिडेंस तो खैर मतलब हाँ वहाँ पे था वो पेपर ऐसा कि <laughs> आपका कॉन्फिडेंस एक बार दिख सकता है, पर आपको करना ही है वो पेपर तो आप करो।
आपके बहुत सारे जो जूनियर्स हैं वो लाइव हैं और वो बोल रहे हैं कि हमारे सीनियर हैं, हमारे सीनियर हैं, तो they are very happy. Tushar ji, Gupta ji ने क्वेश्चन पूछा है कि मैम जॉब के साथ में आ, पेपर निकल सकता है और निकलेगा तो कैसे, प्रिपरेशन जॉब के साथ कैसे करें? तुषार जी मैम तो नॉट वर्किंग थी, मैम ने अपने फाइनल ईयर के अंदर ही हमारा ऑनलाइन का जो कंप्लीट कोर्स पैकेज था वो ज्वाइन कर लिया था और उसके बाद में इनका 2022 के अंदर नहीं निकला था, वो First अटेम्प्ट था, उसमें 6000 रैंक थी। 2023 में इनका सेकंड अटेम्प्ट है जिसके अंदर इनकी टॉप रैंक आए हैं ये। तो आपका क्वेश्चन है कि जॉब के साथ में कैसे प्रिपरेशन करें, तो जॉब के साथ में भी प्रिपरेशन करना बहुत ईजी है अगर आपका माइंड सेट है तो।
अगर आपका माइंड सेट है तो आप जॉब के साथ में आराम से एग्जाम क्लियर कर सकते हैं। उसके अंदर आपको अपना टाइम टेबल सेट करना पड़ेगा कि जॉब के बाद के जो आवर्स हैं वो आपको कैसे मैनेज करने हैं। अगर वो आपने मैनेज कर लिया तो आपका हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन हो सकता है। ऐसा नहीं है कि सारे बच्चे हैं वो जॉब छोड़ के ही प्रिपरेशन कर रहे हैं। ऐसे बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं, मेरे पास में भी ऐसे बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जो वर्किंग हैं और उन्होंने अच्छी रैंक अब की बार निकाली है और उनका सिलेक्शन हुआ है। जॉब वालों का सिलेक्शन तो बहुत ईजी है होना, क्योंकि उनके पास में प्रैक्टिकल नॉलेज भी होता है, वो सिनेरियो बेस्ड क्वेश्चंस बहुत आराम से वो कर सकते हैं। तो जॉब के साथ साथ में भी आपका सिलेक्शन हो सकता है अगर आपका माइंड सेट है तो, और उसके साथ में preparation. How to control exam anxiety, ये क्वेश्चन आया है आपका समीला दास मैम से कि एग्जाम के जो एंजाइटी है वो कैसे कंट्रोल करें।
एंजाइटी तो खैर मेरी कंट्रोल नहीं हुई थी। <laughs> क्या मतलब एंजाइटी तो होती है कि हाँ भाई पेपर, मतलब जब आपको कुछ इतना बड़ा अचीव करना है तो आपको जॉब चाहिए तो एंजाइटी तो होती है, पर अपने ऊपर हावी मत होने दो, इतनी ज़्यादा भी नहीं लेनी है कि बिल्कुल ही आप कर ही नहीं पा रहे हो पेपर। बस आप याद रखो कि आपको करना है, और एंजाइटी मतलब ज़्यादा टेंशन लेने से क्या होगा, कुछ फ़ायदा नहीं है। और कौन से सब्जेक्ट ज़्यादा पढ़ने हैं?
हाँ जी, ये एक निशा चौधरी जी ने पूरा पढ़ा आपने।
आ, मैंने मेडिकल सर्जिकल, गाइनी और पीडिया, ये तीनों तो सब्जेक्ट मतलब आप लोगों को बहुत अच्छे से करना है, ये मेजर सब्जेक्ट्स आपको पता ही है। तो उसके बाद बाकी जो हैं माइनर भी, मतलब माइनर तो क्या है वो भी सही है, जैसे कम्युनिटी हो गया, साइकी हो गया और रिसर्च वगैरह, इनको थोड़ा कम टाइम दे सकते हो आप। पर अभी जो केस सिनेरियो बेस्ड है वो मेनली हमारा यही मेडिकल सर्जिकल का और पीडियाट्रिक्स का और हमारा ये गाइनी का, ये मेनली है, देख सकते हैं। और साइकेट्री भी अब की बार खैर पूछी थी, काफ़ी पूछी थी, साइकेट्री भी है सही, उसको भी देखना है।
एक स्टूडेंट ने पूछा है कि आप डेली कितने आवर्स पढ़ाई करते थे, कितने घंटे आप पढ़ाई करते थे? क्योंकि अक्सर लोगों को यही लगता है कि जो टॉपर होता है वो तो एकदम किताबी कीड़ा होता है, तो वो तो दिन में बीस घंटे अठारह घंटे ऐसे पढ़ते होंगे। तो <laughs> आपसे ये जानना चाहते हैं कि पर डे आप कितना पढ़ते थे?
आ, मैं लगभग सात आठ घंटे ही पढ़ती थी, दिन में ही पढ़ती थी मैं, रात को मैं नहीं पढ़ती थी, मतलब जब मैं लाइब्रेरी जाती थी तो उसी टाइम पे पढ़ती थी। और क्या है टेस्ट सीरीज़, हाँ मैंने टेस्ट सीरीज़ ली थी। मैंने अप्रैल में nursing experts की सर जो आपने वो की थी वो टेस्ट सीरीज़ ज्वाइन की थी। मैं जब टेस्ट सीरीज़ करती थी तो मैं टेस्ट सीरीज़ का क्या करती थी, मेरे को कई क्वेश्चंस नहीं आते थे तो मैंने एक नोटबुक बना रखी थी, जो मेरे को क्वेश्चन नहीं आते थे मैं उनको लिख लेती थी, उनको बिल्कुल अच्छे से पढ़ती थी, मतलब उसको डेप्थ में सारे क्वेश्चंस को अच्छे से करती थी, क्योंकि मतलब जो क्वेश्चन क्वेश्चन प्रिपेयर कर रखे थे ना टेस्ट सीरीज़, मेरे को ऐसा था कि हाँ भाई सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स में ही से मेनली प्रिपेयर कर रखा था, क्योंकि सब एक्सपीरियंस है यहाँ पे, बहुत सही टेस्ट सीरीज़ बनाते हैं सर, मतलब सही था।
Thank you so much Deepika. Deepika ने आ, हमारी टेस्ट सीरीज ली थी और यहीं पे टेस्ट सीरीज इन्होंने स्टार्ट करी थी अप्रैल के अंदर, और इन्होंने बताया कि टेस्ट सीरीज के अंदर जो नए आते थे क्वेश्चंस उनको कैसे क्या करते थे।
रिवीजन को कैसे अच्छे से इफेक्टिवली बनाएं, ये दीपक दया जी हैं, वो पूछना चाह रहे हैं कि जो रिवीजन करते हैं तो उसको कैसे इफेक्टिवली हम मैनेज करें या उसको और कैसे अच्छा बनाएं।
आ, आ, क्या अगर जब आप पढ़ रहे हो, थ्योरी पढ़ रहे हो, तो आपको साथ साथ क्वेश्चंस भी करो ताकि आपको ये पता चले कि हाँ कहाँ पे रह रहा है आपको। यही है कि क्वेश्चन साथ साथ प्रैक्टिस करो, ये नहीं कि आप थ्योरी लेके बैठे हो क्वेश्चंस की प्रैक्टिस ही नहीं कर रहे हो या फिर क्वेश्चंस ही कर रहे हैं ये। और मैंने कोचिंग यहीं से ली थी, नर्सिंग एक्सपर्ट से ली थी मैंने, एक बार ली थी। <laughs> फंडामेंटल्स
बुक कौन सी बेस्ट है? मैम ने बता दिया है कि जो कंटेंट मैम ने प्रिपेयर किया था वो हमारे नर्सिंग एक्सपर्ट के नोट से किया था। एमसीक्यू जो प्रैक्टिस इन्होंने करी थी कुछ क्वेश्चंस की वो पीआर यादव बुक से करी थी। फंडामेंटल का क्या है मैम? फंडामेंटल तो सब्जेक्ट है वो।
हाँ, फंडामेंटल ऑफ नर्सिंग है ना।
अच्छा, तो वो फंडा के बारे में हाँ कुणाल सर पढ़ाते हैं, श्वेता मैम पढ़ाती है।
वो जो
डेली का रूटीन कैसे बनाएं? देखिए मैम ने जो स्टडी करी थी वो सात आठ घंटे डेली की करी थी, तो उसका मीनिंग ये है कि ज़्यादा घंटे पढ़ने से सिलेक्शन नहीं होता है या अच्छी रैंक नहीं निकलती है। आप बेशक आठ घंटे पढ़ें, छः घंटे पढ़ें या दस घंटे पढ़ें या चार घंटे पढ़ें या पाँच घंटे पढ़ें, जो भी आप पढ़ रहे हैं वो बहुत अच्छा क्वालिटी का आप पढ़िए। और ऐसा पढ़िए कि अगर आप दो महीने के बाद में भी अगर कंटेंट वापस खोल रहे हैं या उससे रिलेटेड कोई क्वेश्चन आप सोल्व कर रहे हैं तो वो आपका हो जाना चाहिए। तो घंटे आप ज़्यादा पढ़ने से सिलेक्शन नहीं होता है या आर्ट्स ज़्यादा पढ़ने से सिलेक्शन नहीं होता है या ज़्यादा किताबें पढ़ने से आपका सिलेक्शन नहीं होता है। दस किताबें पढ़ने से, चार किताबें पढ़ने से अच्छा है कि एक बुक आप बहुत अच्छे से करिए, कॉन्सेप्ट के साथ क्लियर करिए, उससे आपका सिलेक्शन हंड्रेड परसेंट होगा। Teacher in best nursing expert Rakesh Malik ji, nursing expert के सारे टीचर्स बेस्ट हैं। जो रिजल्ट अभी आया है NORCET 2023 का, उसके अंदर हमारे 300 प्लस सिलेक्शंस हैं। और ये जो रिजल्ट है ये पूरी कंबाइंड टीम का है, सबका है, किसी एक पर्टिकुलर बंदे का नहीं है। यहाँ पे सारे के सारे टीचर्स हैं, सात से आठ साल एक्सपीरियंस टीचर्स हैं, सब अपना हंड्रेड परसेंट देते हैं। स्टूडेंट्स के लिए हमेशा हम तैयार रहते हैं, किसी भी प्रकार की प्रॉब्लम हो twenty four into seven we are ready. चाहे वो ऑनलाइन क्लासेस का हो, ऑफलाइन क्लासेस का हो, ऑनलाइन में लाइव क्लासेस का है, रिकॉर्डेड क्लासेस है, testseries है, स्टडी मटेरियल है, सब बेस्ट है। और उसी का ही रिजल्ट है कि आज आपके सामने ए I R one बैठे हुए हैं जो आपको सारा बता रहे हैं। इसके अलावा हमारी ए आर नाइन है, फोर्टीन है, फिफ्टी एट है।
सर शॉर्ट नोट्स प्रिपेयर करने पड़ते हैं क्या? ये आप बताइए।
हाँ, मैंने तो कोई शॉर्ट नोट्स मतलब प्रिपेयर नहीं किया था। हाँ, आप जब क्लास ले रहे हो तो मैंने जो क्लास नोट्स है ना वो आपके बहुत काम आएंगे। आप अपने क्लास क्लास जैसे ले रहे हो उसके साथ साथ अपने नोट्स को प्रिपेयर करो, और जब उसको आप रिवाइज करते हो तो जो आपको मेन मेन पॉइंट्स लग रहे हैं आप उसको हाईलाइट कर सकते हो दोबारा, मतलब बार बार लिख के क्या फ़ायदा, आप ज़्यादा नोटबुक्स भर के कोई फ़ायदा नहीं, उसको हाईलाइट कर लो कि हाँ ये मेन मेन टॉपिक्स हैं, ये मेरे को बार बार रिवाइज करना है। ऐसा ज़रूरी है या ऑनलाइन से हो जाता है फिर? आप ऑनलाइन से भी कर सकते हो, ऑफलाइन से भी कर सकते हो, मतलब सब्जेक्ट तो मैटर
दिलशाद सर, आपने क्वेश्चन पूछा कि ऑफलाइन कोचिंग ज़रूरी है या ऑनलाइन से हो जाता है क्लियर। ये जो आपके सामने बैठे हुए ये ऑनलाइन कोचिंग से है। दोनों कोचिंग अपनी जगह बेस्ट है, दोनों के अपने अपने फ़ायदे और नुकसान हैं और दोनों का अपना अपना रिजल्ट है। डिपेंड ये करता है कि किस माइंड सेट के साथ में आप कौन सा उस पर आप कर रहे हैं। ऑनलाइन के अंदर भी हमारे सेम टीचर्स हैं, ऑनलाइन के अंदर वही कंटेंट मिलता है जो ऑफलाइन वाले स्टूडेंट्स को कंटेंट मिलता है। नोट सेम है, टीचर्स सेम है। जितने घंटे हम एक सब्जेक्ट ऑफलाइन में पढ़ाते हैं उतना ही हम ऑनलाइन में पढ़ाते हैं। तो ये डिपेंड करता है आपके माइंड सेट पे। ऑफलाइन के अंदर प्लस पॉइंट ये होता है कि अगर आप चार घंटे या पाँच घंटे कोचिंग में आए हैं, क्लासरूम के अंदर आए हैं, तो एक आपका एनवायरनमेंट क्रिएट होता है स्टडी को लेके। वो एनवायरनमेंट आपको घर पे क्रिएट करना जरूरी है, क्योंकि एनवायरनमेंट का सबसे ज़्यादा फर्क पड़ता है, अफेक्ट आता है हमारी स्टडी के ऊपर। तो ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों कोचिंग्स बेटर हैं। आपके माइंडसेट पे ये डिपेंड करता है कि आप किस माइंडसेट के साथ में बहुत अच्छे से प्रिपेयर, प्रिपरेशन करते हैं।
हो जाएगा इतने में तो।
दीपक दया जी, इतना कर लोगे हंड्रेड परसेंट आपका सिलेक्शन हो जाएगा। यूट्यूब की क्लासेस लेनी चाहिए क्या? हाँ, मैं आपको इसके लिए एडवाइस करूंगा कि लेनी चाहिए यूट्यूब की क्लासेस, क्योंकि यूट्यूब पे हम एमसीक्यू सोल्व करवाते हैं और वो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होते हैं। Deepika मैम ने भी हमारी सारी एमसीक्यू क्लासेस हैं वो ली हैं, एक भी क्लास मिस नहीं करी है।
और स्पेसिफिकली जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस कराती है मैम वो सारे, मतलब मैंने तो लिए हैं, मैं एमसीक्यू प्रैक्टिस यूट्यूब से भी करती थी काफ़ी, और प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस भी कराते हैं सर, तो उस पर भी सही रहता है। मेनली एनजाइटी कम करने के लिए आप ये कर सकते हो कि हाँ प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन अपने ज़रूर सोल्व करो। हाँ, यूट्यूब पे क्लास ले सकते हो आप, उस पर क्वेश्चन जो सोल्व कराते हैं मैम कराती हैं, काफ़ी सही से कराते हैं।
Kuldeep Singh ji, how to, क्या पूछा आपने? Hello sir, how can be, can be clear first attempt? Preparation करके, मेहनत करके आप क्लियर कर सकते हैं। एक uh, आपको स्टडी प्लान बनाना पड़ेगा। एक मोस्ट ऑफ जो स्टूडेंट्स मिस्टेक करते हैं ना, वो ये करते हैं कि आप लोग टाइम टेबल नहीं सेट करते हैं। तो अगर आपको First अटेम्प्ट में क्लियर करना है तो आप सबसे पहले टाइम टेबल सेट करिए। अपने 24 फोर आवर का आपके पास में एक टाइम टेबल होना चाहिए, कि स्टडी स्टडी प्लान है वो आपके पास में होना चाहिए कि आपको कैसे करना है। और एक स्टूडेंट ने अभी भी पूछा था, और मैं मेरे पास में भी ऐसे बहुत सारे फ़ोन आते हैं, मैसेज आते हैं कि सर हम ना बार बार भूल जाते हैं कि जैसे अभी फंडामेंटल कर रहे हैं, दस दिन के बाद में वापस फंडामेंटल खोलेंगे तो उनको ऐसा लगेगा कि मेरे को फंडा आती नहीं है। तो ये फीलिंग आपको भी आती थी? अगर आती थी तो आपने इस पर कैसे कंट्रोल किया या इसके लिए आप क्या करते थे कि बार बार भूलना ना पड़े, तो उसके लिए आप क्या करते थे?
मेरे को भी ऐसा ही होता था कि हाँ मैं एक बार पढ़ के, मैं स्टार्टिंग में जब मैंने शुरू किया था पिछले साल, जब मैंने 2022 का norcet दिया था, उस टाइम पे मैं भी स्केड्यूल अपना नहीं सेट कर पाई थी, मैं बिल्कुल रेगुलर भी नहीं थी, पता नहीं इस इसलिए मेरा हो सकता है कि रैंक बहुत बेकार आया था। पर मतलब अभी अब दोबारा रिवाइज कर रही हूँ तो मेरे को ऐसा होता था कि हाँ यार मैं तो भूल गई पहले वाला क्या था, क्या पढ़ा था। पर वही है, आप बार बार रिवाइज करो और क्वेश्चन साथ में करोगे, और ये भी नहीं है कि आप पढ़ रहे हो बिल्कुल उड़ा उड़ा के जल्दी जल्दी में, नहीं, जो पढ़ रहे हो ध्यान से समझ के पढ़ो तो रहेगा रिटेन, ऐसा रिवाइज करो रिवाइज
बेसिकली ये है कि जब आप पढ़ाई करो तो क्वालिटी की आप पढ़ाई करो, अच्छे से बिल्कुल समझ के आपको पढ़ाई करनी चाहिए।
हाँ अच्छे से, मतलब बिल्कुल समझ के।
अगर आपको बार बार भूलने वाली अगर दिक्कत से, प्रॉब्लम से अगर आपको बाहर निकलना है तो उसके लिए यही है कि आप ना रिवीजन का ऐसा टाइम टेबल बने कि आप हर सब्जेक्ट को हर मंथ आप टच कर रहे हैं। ऐसे नहीं है कि एक सब्जेक्ट को आपने अभी पढ़ा है और उसको दो महीने के बाद में वापस आप उस सब्जेक्ट को ओपन कर रहे हो तो आपको वो वाली फीलिंग आएगी आएगी। आपका पूरे मंथ का ऐसा शेड्यूल आना चाहिए कि हर मंथ हर सब्जेक्ट को आप टच कर रहे हो, चाहे उसके आप एमसीक्यू सोल्व कर रहे हैं, चाहे उसके शॉर्ट नोट्स आप पढ़ रहे हैं या उसकी थ्योरी रिवाइज कर रहे हैं। ये टाइम टेबल आप ही बना सकते हो क्योंकि आपको पता है कि आपके 24 घंटे का टाइम टेबल क्या है। तो आपका टाइम टेबल ऐसा होना चाहिए जिसके अंदर आप पूरे सब्जेक्ट्स मंथ में एक बार आप टच कर रहे हो, तो उससे क्या होगा कि आपको ये बार बार जो भूलने वाली प्रॉब्लम है ये आपके सामने काउंटर नहीं होगी, और आप अगर बार बार उसको रिवाइज करोगे तो वो आपकी मेमोरी में भी रहेगा। निर्मला मैम, ऐसा नहीं है, देखो मुझे पता है कि इस norcet के अंदर बहुत सारे बच्चों की एक्सपेक्टेशंस थी, उसके हिसाब से रिजल्ट नहीं आया है, तो हमारे को डीमोटिवेट नहीं होना है। सबसे बड़ी चीज़ ये है, डीमोटिवेट आपको नहीं होना है। हमारा हार्डवर्क है, हमारी मेहनत है, कभी भी वेस्ट नहीं जाती है, वो हमेशा हमें कुछ ना कुछ देके जाती है। अभी दो महीने के बाद में फिर सितंबर में आपका norcet है, हमें वापस तैयारी स्टार्ट करनी है।
जो आपको एंजाइटी है, जो आपको भड़ास है, फ्रस्ट्रेशन है, जो करना है आप आज कर लीजिए, कल वो चीज़ लेके नहीं जानी है, कल मॉर्निंग में फ्रेश वापस आपको स्टार्टिंग करनी है। और सबसे प्लस पॉइंट क्या है कि हमारी एक लेवल पे प्रिपरेशन आके अभी चल रही है, आपको वहाँ से स्टार्ट करना है, आपको जीरो से तो स्टार्ट करना नहीं है। तो ऐसा नहीं है कि आपको एक अटेम्प्ट में नहीं हो रहा है, सेकंड में नहीं हो रहा है, थर्ड में नहीं आ रहा है। अभी मैं आपके सामने एक ऐसे स्टूडेंट्स की भी सक्सेस स्टोरी आने वाले दिन में लेके आऊँगा जिनका सिलेक्शन थर्ड अटेम्प्ट के अंदर हुआ है, जिन्होंने पहले दो अटेम्प्ट दिए थे उसमें नहीं हुआ था और उनका अभी थर्ड अटेम्प्ट में हुआ है। और उनका भी अभी कुछ दिनों पहले मेरी उनसे बात हुई थी तो ये बोले कि सर मैं हर साल NORCET का पेपर ही देती रहूँगी, क्या मेरा कब होगा? तो मैंने बोला कि जिस डिटर्मिनेशन के साथ में आप बहुत अच्छे से प्रिपरेशन कर रहे हो, आपको अपने ऊपर विश्वास रखो, हंड्रेड परसेंट आपका सिलेक्शन होगा। अभी उनका इस NORCET के अंदर सिलेक्शन हो गया है। तो मैं यही कहना चाहूँगा जिन लोगों का इसमें नहीं हुआ है कि आप अपने ऊपर विश्वास रखिए, अपने जो जिस भगवान को आप मानते हैं उसमें आप विश्वास रखिए, पेरेंट्स का आशीर्वाद आपके साथ में है, हम पूरी नर्सिंग एक्सपर्ट की टीम आपके साथ खड़ी हुई है, हंड्रेड परसेंट हम NORCET वाले के अंदर आपका सिलेक्शन निकालेंगे। कॉलेज से ही एमसीक्यू करने <laughs> करना शुरू कर दे क्या, ये आई थिंक आपकी जूनियर है निशा, तो <laughs> इसको बताओ
करना शुरू कर हाँ कर दो, मतलब कॉलेज में आप पढ़ रहे हो तो साथ साथ अपना सही कर सकते हो, सही है, क्वेश्चंस करना शुरू कर दो, इसमें क्या दिक्कत है? मतलब पढ़ाई तो जितनी जल्दी शुरू करो उतना बढ़िया है। कौन सा aiims लेना चाहोगे?
कौन सा aiims लेना चाहोगे दी आप? सलीम साहब ये SAFDARJUNG से पास आउट है तो ये तो SAFDARJUNG ही आई थिंक लेंगे। और रैंक आपकी ऐसी होनी चाहिए कि आपसे aiims पूछे कि भाई बताओ आपको कौन सा चाहिए, है ना। रैंक लानी है तो ऐसी लेके आओ, वरना ऐसी रैंक लेके आओगे तो आपको फिर aiims किसे पूछना पड़ेगा, यार कोई सा तो दे दो मेरे को, है ना, कौन सा मिलेगा मेरे को। ऐसे रैंक लेके आओगे आपसे aiims पूछे कि आप बताओ आपको कौन सा हॉस्पिटल चाहिए, और वो पॉसिबल है। अगर सिक्स थाउजेंड से Deepika आपकी टॉप कर सकते हैं तो आप भी कर सकते हैं। तो जिनका सिलेक्शन नहीं हुआ है इस बार तो वो ये ना सोचें कि हम पीछे रह गए, हो सकता है अगली बार आप भी टॉप कर जाओ। गिव अप आपको नहीं करना है। एग्जाम्पल आपके सामने बैठा हुआ है कि सिक्स थाउजेंड रैंक से इन्होंने ऑल इंडिया टॉप किया है। Ramavatar Saini ji, practical based questions के लिए कौन सी बुक रेफर करें? आप एनक्लेक्स की रेफर कर सकते हो, सबसे बेस्ट है NCLEX Saunders South Asia edition, वो बुक आप रेफर कर सकते हो। बाकी जो टीचर्स आपकी क्लासेस लेते हैं वो सारे प्रैक्टिकल बेस्ड क्वेश्चंस वगैरह सब कुछ आपको सोल्व करवाएंगे।
क्या क्या पढ़ा आपने डिटेल्स में बताइए इनको।
मैंने सब कुछ पढ़ा था, जो भी क्लासेस होती मैंने अच्छे से नोट्स बनाए थे, फिर उसको पढ़ा था सही से, सब कुछ पढ़ा था। मैं क्या क्या बताऊँ, कैटेगरी क्या है, अनरिजर्व्ड।
मैम की जो कैटेगरी है वो यूआर है, अनरिजर्व्ड कैटेगरी है। आपकी तैयारी के लिए आपकी कैटेगरी मायने नहीं रखती है। अगर आपकी कैटेगरी कोई सी भी है, अगर आपका तैयारी बहुत अच्छी है तो आप किसी भी कैटेगरी के हो, आप टॉप कर जाओगे। कैटेगरी कोई मायने नहीं रखती है। मेजर सब्जेक्ट्स आपके कितने मंथ में कवर हो गई थी?
मैंने तो मतलब पिछला norcet भी दिया था, तो मैंने थ्योरी तो पहले ही से ही लिख लिया, सारा नोट्स मेरे प्रिपेयर्ड थे, तो मैंने थ्योरी मतलब कितने समय टाइम में हो गई थी, मतलब मैंने कर लिया था दो महीने में, मैंने एक बार कर लिया, उसके बाद मैं रिवाइज़ कर रही थी, मेरा रिवीजन ही चल रहा था, तो कुछ ऐसा नहीं था।
हरिकेश मीणा जी, ये कोचिंग है दिल्ली से, दिल्ली में चल रही है। हमारी दिल्ली में चार ब्रांचेस हैं। वेस्ट पटेल नगर में हमारी मेन ब्रांच है, साकेत में हमारी ब्रांच है, रोहिणी में हमारी ब्रांच है, नजफगढ़ में हमारी ब्रांच है, हरियाणा में हमारी रोहतक में ब्रांच है। अगर किसी भी स्टूडेंट्स को ऑफलाइन ज्वाइन करना है तो आप किसी भी सेंटर्स पे आके ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अलावा हमारी ऑनलाइन क्लासेस चलती है। ऑनलाइन के अंदर भी हमारे मॉर्निंग इवनिंग बैचेस चलते हैं। और हमारा सबसे प्लस पॉइंट क्या है कि हमारी जो ऑनलाइन की क्लासेस हैं वो क्लासरूम से लाइव नहीं होती है,
हाँ, एक्सक्लूसिवली मतलब ऑनलाइन।
एक्सक्लूसिवली होती है और सिर्फ स्टूडेंट्स के लिए ही होती है, ऑनलाइन वालों के लिए। ऐसा नहीं कि ऑफलाइन के क्लासरूम में कैमरा लगा के वहीं से स्टार्ट कर लिया, जो पूरा ध्यान होता है टीचर्स का वो सिर्फ ऑफलाइन वाले बच्चों पे होता है और ऑनलाइन वालों पे कोई ध्यान नहीं देता है। तो हमारी जो क्लासेस होती है वो पर्टिकुलरली स्टूडियो से लाइव होती है स्टूडेंट्स के, और हर बैच के लिए अलग से लाइव क्लास होती है। पर्टिकुलरली आपको पूरे पर डे आपके चार से पाँच घंटे लाइव क्लासेस होती है, जिसके अंदर आप अपने सारे डाउट्स वगैरह है लाइव क्लास के अंदर आप क्लियर कर सकते हो। अगर आप लाइव क्लास नहीं भी ले पाते हो किसी कारण से तो सेम लाइव क्लासेस की रिकॉर्डेड क्लासेस आपको within three to four hours के अंदर अपलोड हो जाती है, वो मिल जाती है आपको, वो आपके एक साल तक सेव रहती है। आज अगर आपने ज्वाइन किया है तो अगले एक साल तक आपके पास में वो क्लासेस सेव रहेगी। और रिकॉर्डेड क्लासेस का सबसे प्लस पॉइंट हमारा क्या है कि आप किसी भी क्लास को कितनी बार भी देख सकते हो, एनी नंबर ऑफ टाइम्स, कोई अटेम्प्ट नहीं है उसके ऊपर कि एक क्लास को आप तीन बार देखोगे, चार बार देखोगे या सेवेंटी टू आवर्स के बाद में क्लास हट जाएगी, ऐसा नहीं है। जो क्लासेस है वो किसी भी क्वालिटी पे आप सेट करके देख सकते हैं। अगर आपका टू जी बी नेटवर्क है तो भी हमारी क्लासेस है वो आराम से आपकी चलेगी विदाउट एनी इंटरप्शन। इसके अलावा हम सारे सब्जेक्ट्स के नोट्स प्रोवाइड करते हैं, जो नोट्स हैं वो बाय कोरियर आपको मिल जाता है, ऑनलाइन टेस्ट सीरीज उसके अंदर है, इंक्लूड है। तो एक कंप्लीट कोर्स पैकेज हमारा चलता है ऑनलाइन का, वो आप ले सकते हैं।
अशोक साहू जी, norcet 5 की कैसे प्रिपरेशन स्टार्ट करें? तो norcet 5 के लिए आप अपना स्टडी प्लान तैयार कर सकते हैं। हमारे जो बैचेस हैं वो अब स्टार्ट होंगे। दीपक दया जी ने पूछा है कि मैम मीन्स आपने notes and P R Yadav question, Saunders question, test series किया है, मीन्स हम बस इसी पे अच्छे से फोकस करें तो हो जाएगा, इधर उधर सेंटर पे भागेंगे की जरूरत नहीं कंटेंट पर। यस दीपक जी, आप क्वालिटी का कंटेंट है उस पर फोकस करिए और वो हम यहाँ पे देते हैं। तमन्ना महाजन ने पूछा है कि आपने ऑनलाइन कोचिंग ली थी या ऑफलाइन? इन्होंने ऑनलाइन कोचिंग ली थी तमन्ना जी। 2 मंथ्स में norcet 5 की तैयारी कैसे करें? सबसे पहले तो आप अपना टाइम टेबल बनाइए, आई थिंक कि 24 आवर्स का टाइम टेबल बनाइए और उसके अंदर अभी एक हमारा सेशन आएगा, उसके अंदर हम ये भी आपको बताएंगे, तो उसके अंदर हम डिटेल में आपको बता देंगे कैसे उसकी प्रिपरेशन करनी है, क्या करना है। कितने आवर्स पढ़ते थे? तो मैम ने 7 से 8 घंटे इनको पढ़ाया था। साइकेट्रिक कैसे पढ़े? रिंकू प्रजापति एक स्टूडेंट है जिन्होंने पूछा है कि साइकेट्रिक कैसे पढ़े, तो आपने साइकेट्रिक कैसे करी?
मैं साइकेट्री, मेरे को साइकेट्री में पहले इंटरेस्ट है मेरा साइकेट्री में, तो मेरे को मतलब साइकेट्री वो सर पढ़ाते हैं, काफ़ी अच्छा पढ़ाते हैं साइकेट्री, मतलब अच्छे से पढ़ाते हैं आपको। साइकेट्री में क्या दिक्कत तो नहीं होनी चाहिए, साइकेट्री में हो जाएगा। मतलब आप ज़्यादा ऐसे क्वेश्चंस भी नहीं पूछते, कुछ क्वेश्चन अब की बार थे कि बहुत ही अलग, पता नहीं कहाँ से आए थे वो, तो बहुत मुश्किल, मतलब अगर आपको करना है तो आप वही एनक्लेक्स सॉन्डर्स से पढ़ सकते हो, साइकेट्री उसमें भी है। पर मैं, मैंने नोट्स से पढ़ा था, नोट्स मेरे काफ़ी सही थे, सर ने बहुत सही पढ़ाया था, मैं अपने नोट्स को ही रिवाइज़ करती थी साइकेट्री के लिए।
नॉन नर्सिंग, नॉन नर्सिंग के सब्जेक्ट्स।
नॉन नर्सिंग का सर ने बहुत, मतलब पहले मैथ बहुत बढ़िया पढ़ाया था उन्होंने, पर मैं मतलब नॉन नर्सिंग पे मैंने उतना फोकस किया नहीं, क्योंकि अब की बार तो मैथ के क्वेश्चंस थे ही नहीं, एक दो क्वेश्चंस थे। मतलब ठीक है, आप कर सकते हो उस पर फोकस अगर आपको अपनी रैंक ज़्यादा बेटर लानी है, वरना मतलब आप पहले अपना मेन जो मेजर पार्ट है वो कवर करो। और नॉन नर्सिंग का भी काफ़ी सही पढ़ा देते हैं, और पी आर यादव का एक थर्ड पार्ट है, उससे आप क्वेश्चन सोल्व कर सकते हो। सर क्लासेस में तो बहुत अच्छा पढ़ाते ही हैं मैथ और रीजनिंग।
साइकेट्रिक में हमारी दो फैकल्टी है, डागुर सर और महिपाल सर। ये दोनों online, Mahipal sir mainly offline में पढ़ाते हैं और डागुर सर हैं वो ऑफलाइन और ऑनलाइन दोनों में पढ़ाते हैं। दोनों का कोई जवाब नहीं है। पूरी साइकेट्रिक आपके टिप्स पे हो जाएगी और एक भी क्वेश्चन साइकेट्रिक का उससे बाहर नहीं जाता है। आज तक का हमारा यही एक्सपीरियंस है। कंप्लीट थ्योरी कितने दिन में लाइव क्लास के साथ में प्लीज़, जो कंप्लीट हमारा थ्योरी का जो बैच होता है वो सिक्स टू एट मंथ का होता है। सिक्स टू एट मंथ तक आपकी लाइव क्लासेस चलेगी, जिसके अंदर आपका नर्सिंग और नॉन नर्सिंग दोनों सिलेबस आपका कवर अप होता है। सर एनक्लेक्स के लिए नाइन्थ एडिशन रेफर किया करें। एनक्लेक्स अगर आप कर रहे हैं तो नाइन्थ एडिशन तो फॉरेन एडिशन है। एनक्लेक्स अगर आपको करनी है तो आप साउथ एशिया एडिशन ले सकते हैं। फोर्थ एडिशन जो उसका लेटेस्ट है वो आप ले सकते हैं एनक्लेक्स का। अनु, मैंने बताया आपको कि कंप्लीट जो लाइव क्लासेस हमारा वाला बैच है वो सिक्स टू एट मंथ का है। ये क्या है ट्रैक्टर बिल्ड? सर अभी मैं थर्ड ईयर में हूँ, अभी से स्टार्ट कर दूँ क्या सर? थर्ड ईयर तो बहुत अर्ली है, आप थोड़ा सा नर्सिंग को भी इंजॉय कर लीजिए। बट मैं आपको ये सजेशन दूंगा कि अगर आप थर्ड ईयर के एंड में हैं और फोर्थ ईयर में अगर आप एंटर करने वाले हैं तो वहाँ से आप ज्वाइन कर सकते हैं। इनिशियली आपको प्रिपरेशन करने की जरूरत नहीं है। जब आप फोर्थ ईयर में आते हैं या फोर्थ ईयर में आने वाले हैं तो तब आई थिंक आपको ज्वाइन कर लेना चाहिए। आनंद कुमार जी, बेसिक्स अगर आपका कमज़ोर है तो पहले आपको बेसिक पे काम करने की ज़रूरत है। बेसिक आपका जितना अच्छा होगा उतना ही ज़्यादा चांसेस आपके सिलेक्शन के होंगे, मेरा ऐसा मानना है। क्योंकि बेसिक क्लियर होगा तभी आपका एडवांस लेवल के क्वेश्चन सोल्व होंगे, एडवांस लेवल का आपको समझ में आएगा। तो बेसिक आप जरूर अच्छा करिए। नेक्स्ट NORCET AIIMS की वेबसाइट के हिसाब से तो सितंबर के अंदर है, सेवनटीन सितंबर फाइनल डेट है आपका, उसी डेट को है, अभी तक दूसरा कोई अपडेट है नहीं। तो आप ये मान के चलिए कि जो नेक्स्ट NORCET है आपका वो सितंबर में ही है, अनलेस अनटिल कोई नई डेट नहीं आती है। कितने क्वेश्चंस जो हाई यील्ड टॉपिक्स हैं उसके आपके कवर हो गए थे because of क्या था, क्या लिखा, फोमो कैसे कवर करें कैसे ना करें लगा रहता है। क्वेश्चन आपका समझ में वैसे आया नहीं हमारे को।
एटी ट्वेंटी का रेशियो से तो आ, लड़कों को फ़र्क पड़ता है और ऑब्वियसली इस बार तो लड़कों ने बाजी मारी है, ज़्यादा क्वालिफाइड बॉयज़ है, तो ये कोई मायने नहीं रखता है अगर आपकी प्रिपरेशन अच्छी है तो। Yes ma'am, online tractor build online हमारा अवेलेबल है। आप हमारी हेल्पलाइन नंबर है nine two seven eight triple four triple zero, उस पर आप कॉल कर सकते हैं, या हमारी जो वेबसाइट है W W dot nursing expert live, उस पर जाके आप सारे हमारे प्लान्स हैं वो आप देख सकते हैं, या आप हमारे एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हैं नर्सिंग एक्सपर्ट लाइव एप्लीकेशन, वहाँ पे सारी चीज़ें आपकी मिल सकती हैं। बारह सब बाकी सारे सब्जेक्ट्स की थ्योरी हो गई है, एमएसएन की थ्योरी रहती है और उसको कितने दिनों में कवर अप करना चाहिए।
मतलब दिन क्यों गिन रहे हो आप, मतलब ऐसे करो कि समझ में आए, मतलब ऐसे दिन में तो आप भगा दोगे, दो तीन दिन में <laughs> उड़ा दोगे, ऐसा नहीं है, अच्छे से करो। एक महीना ले लो, टाइम है ना अभी तो, कितना टाइम है, जुलाई अगस्त सितंबर, अभी तो है एक महीना, अच्छे से कर लो, बाकी सारा कवर हो ही चुका है, तो आप एम एस एन को अपना पूरा टाइम दो।
निशा चौधरी जी बार बार यही पूछे कि कॉलेज के साथ में आपने कैसे मैनेज किया।
एनक्लेक्स सॉरी। अच्छा, मैंने कॉलेज के साथ में मतलब एंड में शुरू किया था, तो उस टाइम पे इतना नहीं हो पाता है ऑफ कोर्स, पर मतलब जैसे मेरा ख़त्म हो गया था उसके बाद तो मैं लाइब्रेरी में ज्वाइन करके मैंने किया था, एंड में थोड़ा मैंने किया था। और क्या एनक्लेक्स की थ्योरी थ्योरी पढ़ी थी क्या मैंने? एनक्लेक्स की थ्योरी नहीं पढ़ी थी, मेरी थ्योरी यहीं से हो गई थी, काफ़ी अच्छी थ्योरी पढ़ाई थी यहाँ टीचर्स ने, मैंने तो वही पढ़ी है अब तक। ड्यूटी का तो आपका है,
आप SAFDARJUNG हॉस्पिटल क्यों चूज कर रहे हैं, AIIMS क्यों नहीं कर रहे हैं?
मेरे को सबसे बढ़िया लगता है। क्या
एक्चुअली इन्होंने SAFDARJUNG से पास आउट किया है तो इनको सारा SAFDARJUNG का एनवायरनमेंट वगैरह सब कुछ पता है, तो she will go for that. Anita ma'am, अगर आपने तीन norcet दिए हैं और उसके बाद में भी अगर नहीं हो रहा है तो एक बार आप अपने नेगेटिव पे कंट्रोल करिए, और नेगेटिव पे आपको कंट्रोल करने की ज़्यादा ज़रूरत है। देखिए बार बार अगर आप फेल हो रहे हैं तो आप ऐसा नहीं है कि आप उस पर एनालिसिस नहीं कर रही है, नहीं करते। अगर आप बार बार होते हैं इसका मतलब ये है कि आप मिस्टेक से उस पर फोकस नहीं कर रहे हैं। हार जीत, सिलेक्शन नहीं होना या ये सब कुछ तो एक पार्ट ऑफ लाइफ है, लेकिन बंदा सक्सेसफुल वही होता है जो हारने के बाद में उस चीज़ पे एनालिसिस करता है कि यार मेरी अगर हार हुई है या मेरा अगर सिलेक्शन नहीं हुआ है तो वो क्यों नहीं हुआ है, मैंने कहाँ पे मिस्टेक्स करी हैं, तो आप उस चीज़ को एनालिसिस करिए।
आप नंबर ऑफ अटेम्प्ट्स को मत बढ़ाइए कि मैं तीन अटेम्प्ट्स दे दिए मैंने नहीं हुआ है, चार मैंने दे दिए नहीं हुआ है, तो क्यों नहीं हुआ है। मतलब आप सिंगल अटेम्प्ट के बाद में एनालिसिस करना स्टार्ट कर दीजिए कि मैंने मिस्टेक्स कहाँ पे करी है, और वो मिस्टेक्स पे काम करना आपको ज़रूरी है। अगर आप मिस्टेक्स पे काम नहीं करते हैं और वापस प्रिपरेशन करना स्टार्ट कर देते हैं तो वो कोई फ़ायदा नहीं है। काम आपको उस चीज़ पे करना है कि आपने मिस्टेक्स किस पे करी, वो मिस्टेक्स आपकी नेक्स्ट एग्जाम के अंदर नहीं होनी चाहिए। अगर आप मिस्टेक्स पे काम नहीं कर रहे हैं और वापस अटेम्प्ट कर रहे हैं और वो सेम मिस्टेक्स आप हर एग्जाम के अंदर कर रहे हैं तो फिर प्रिपरेशन का कोई फ़ायदा नहीं है, तो फिर आपके अटेम्प्ट बढ़ते ही जाएंगे। तो आप एक बार ये देखिए, जिनके ज़्यादा नंबर ऑफ अटेम्प्ट्स हो रहे हैं कि भाई मैं इतने दिनों से पढ़ाई कर रहा हूँ, ये, ये नहीं हो रहा है, तो आप एक बार देखिए कि आपने क्या मिस्टेक्स करी है, कहाँ पे आप मिस्टेक्स कर रहे हो। नेगेटिव पे कंट्रोल करिए, आप टाइम मैनेजमेंट करिए। नेगेटिव नेगेटिव और टाइम मैनेजमेंट करने के लिए बेस्ट ये है कि आप एमसीक्यू प्रैक्टिस करिए। जब तक आप एमसीक्यूज़ की प्रैक्टिस नहीं करेंगे तब तक आपका इन चीज़ों पे कंट्रोल नहीं होगा, क्योंकि बहुत सारे एग्जाम, एग्जाम के अंदर ये होता है बच्चों के साथ में कि वो टाइम मैनेज नहीं कर पाते हैं। उनके तीन घंटे पूरे हो जाते हैं, दो घंटे उनको जो एग्जाम होते हैं वो पूरे हो जाते हैं, उनको पता नहीं लगता एग्जाम कैसे चला गया, तो एक क्वेश्चन के पीछे पड़ जाते हैं। तो ऐसा आपको नहीं करना है। टाइम मैनेजमेंट आपको सीखना बहुत ज़रूरी है, नेगेटिव पे कंट्रोल करना बहुत ज़रूरी है, पेपर को कैसे सोल्व करना है ये आना आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। एक बात आपको बताना चाहता हूँ कि ऐसा कुछ नहीं है कि मेजर और माइनर सब्जेक्ट्स क्या है या इंपॉर्टेंट क्या है और लेस इंपॉर्टेंट क्या है। Every subject is major and important. आप ये मान के चलिए, अगर आपको सिलेक्शन लेना है तो नर्सिंग और नॉन नर्सिंग के दोनों जो पार्ट्स हैं वो दोनों ज़रूरी हैं और वो दोनों मेजर हैं और दोनों इंपॉर्टेंट है। आप हर सब्जेक्ट को इंपॉर्टेंस दीजिए कि कहीं से भी आपका क्वेश्चन उठ के आ सकता है और आपकी प्रिपरेशन ऐसी होनी चाहिए। हाँ, मेडिकल सर्जिकल है, ऑप्स हैं, फंडामेंटल है, ये जो सब्जेक्ट्स हैं जो आपके हर एग्जाम के अंदर मेजर सिलेबस आपका कवर अप करते हैं, ये आप प्रायोरिटी बेस्ड पे रख के कर सकते हैं। इनको पहले करिए, इनके ज़्यादा एमसीक्यूज आप सोल्व करिए ताकि आपको ज़्यादा एक्सपीरियंस मिले। <laughs> सर NORCET पेपर कौन बनाता है? AIIMS बनाता है नीरा मैम, और कौन बनाता है? बाकी ये तो नहीं पता कि कौन बनाता है, नर्सिंग वाले बनाते होंगे। पेपर कोई भी बनाए, हमारी तैयारी ऐसी होनी चाहिए, हमारे कॉन्सेप्ट इतने अच्छे क्लियर होने चाहिए कि पेपर कोई कैसा भी बनाए हर आपका सोल्व होना चाहिए। आ, श्वेता मैम, आ, मैम ने टोटल 165 क्वेश्चंस आपके सोल्व किए थे। Thank you nursing beats, 165 ma'am ने क्वेश्चंस अटेम्प्ट किए थे।
आनंद कुमार जी, हमारे जो बैचेज हैं उनके अंदर जो क्लासेस होती है वो बेसिक से ही स्टार्ट होती है। बेसिक टू एडवांस हम चलते हैं, ऐसा नहीं कि पहले आपको एडवांस लेवल का करवाएंगे बेसिक वाला नहीं करेंगे। हमारे यहाँ पे जब क्लास स्टार्ट होती है, बैच स्टार्ट होता है, तो बेसिक से हर सब्जेक्ट आपका स्टार्ट होता है और फिर आपको एडवांस लेवल पे लेके जाते हैं। हर सिस्टम के, हर सब्जेक्ट के अलग-अलग टीचर्स हैं, डिफाइंड टीचर्स हैं जिनको पिछले सात से आठ साल का एक्सपीरियंस है, जिनको ऑलरेडी सारे के सारे टीचर्स हैं हमारे गवर्नमेंट के सेलेक्टेड टीचर्स, टीचर्स हैं। जालपा सोलंकी मैम ने एनक्लेक्स नहीं पढ़ी थी। नेहा राजपूत मैम, क्वेश्चंस बड़ा देख के आपको होपलेस नहीं होना है। Deepika ने पहले ही बताया, अगर आपका कॉन्सेप्ट अगर आपका क्लियर है तो क्वेश्चन चाहे छोटा हो चाहे बड़ा हो, आपका फिर कॉन्फिडेंस अगर आपका लूज नहीं होगा। तो मेन फोकस जो आपको करना है ना, वो कॉन्सेप्ट क्लियरिटी पे आप करिए। कॉन्सेप्ट क्लियर होना आपका बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। दीपक दया जी, लास्ट के जो टेन डेज हैं, I know कि वो उस पर एंजाइटी भारी पड़ जाती है, क्योंकि आपको ये रहता है कि आ गया एग्जाम, आ गया एग्जाम, आप कैसे होगा। तो इस चीज़ से अगर आपको बचना है तो आपकी टेन डेज से पहले वाले जो टाइम है उसके अंदर आपकी प्रिपरेशन अच्छी होनी चाहिए, फिर आपको किसी भी प्रकार की एंजाइटी नहीं होगी। आपने कैसे कंट्रोल किया? आपको भी ऐसा लगा होगा कि एग्जाम आ गया, एग्जाम आ गया, अब क्या करूं?
मेरे को तो एक, एक महीने पहले ही शुरू हो जाता है ऐसा कि हाँ भैया एग्जाम है, एग्जाम है। पर ठीक है, मतलब पहले मतलब आप जो भी प्रिपेयर कर रहे हो आपको पता है कि कुछ मोस्ट इम्पोर्टेंट मतलब कई टॉपिक्स हैं, जैसे कि ओटी के हैं, ऐसे ऐसे टॉपिक्स हैं, तो मेरे हिसाब से लास्ट में उन मतलब आप उनको दोबारा रिवाइज कर सकते हो। ये नहीं है कुछ नया लेके बैठ रहे हो दस दिन में तो फिर आपको और ज़्यादा एनजाइटी होगी। तो जो पढ़ा हुआ है आपको वही पढ़ना है, जो ज़्यादा इम्पोर्टेंट है उसको रिवाइज करो अच्छे से। सही है।
सर, कोचिंग थ्योरी के अलावा पढ़ना पड़ता है क्या?
थ्योरी कोचिंग के अलावा कहीं से पढ़ने की मेरे हिसाब से तो ज़रूरत नहीं है। मेरे तो यहाँ मेरे को तो बहुत सही मिला था, इतना मतलब इतना कंटेंट है कि आपको थ्योरी यहीं से क्लियर हो सकती है। आप क्वेश्चंस करो, अपने नोट से थ्योरी करो, क्वेश्चंस करो।
एम्स लवर जी, जो क्वालिफाइड हैं सबको मिल जाना चाहिए, बाकी कैटेगरी के अंदर देखना पड़ेगा कि किस कैटेगरी कितनी सीट्स और कितने बच्चे उस कैटेगरी के क्वालिफाइड है, क्योंकि जितनी सीट्स हैं उतने बच्चे क्वालिफाइड नहीं हैं। ऐसा पहली बार हुआ है आज तक norcet या aiims के एग्जाम के अंदर कि बच्चे ही क्वालिफाई नहीं हुए हैं, सीट्स खाली रह गई है। तो ये लेवल है norcet का असली जो इस बार देखने को मिला है। और आप कैटेगरी वाइज एक बार देख लीजिए, बाकी ये है कि जो बच्चे सिलेक्टेड है मोस्टली सबको मिल जाना चाहिए। जनरल की सीट्स तो वैकेंट जाएगी।
टाइम मैनेजमेंट कैसे करें ड्यूरिंग एग्जाम?
वही है, जो आपको क्वेश्चंस मतलब आपको लग रहा है कि नहीं आ रहे हैं तो उस पर ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करके आप उसको छोड़ के कि बाद में देख, बाद में आप दोबारा देख सकते हो, जो आपको आगे आ रहे हैं वो कर सकते हो। एक ही क्वेश्चन को पकड़ के बैठ जाओगे कि नहीं आ रहा, दोबारा दोबारा पढ़ रहे हो तो टाइम वेस्ट होगा। तो ऐसे मेरे हिसाब से जो आपको नहीं हो रहा है, नहीं समझ में आ रहा है, उसको छोड़ दो एक बार में ही, बार बार उस पर टाइम वेस्ट मत करो।
<laughs> कहाँ से हैं आप, ये पूछ रहे हैं। दिल्ली से ही हैं ज्योति, ज्योति धीमान मैम जो मैम है वो आपकी दिल्ली से ही हैं।
दिल्ली से ही हूँ,
एल एल्डन ऐसा कुछ पता नहीं है कि सेकंड लिस्ट निकालेंगे या नहीं निकालेंगे, क्योंकि जब बच्चे क्वालिफाइड ही नहीं है तो फिर सेकंड रैंक का तो सेकंड लिस्ट का तो कुछ कह नहीं सकते। Sonal ma'am it's not funny, coaching से सब कुछ हो जाता है और हुआ है। अगर आप आ, 2022 वाले जो हमारी ए आर फोर थी, अगर उनका भी अगर आप निकाल के देखेंगे सक्सेस स्टोरी तो सेम यही है। एक बात हमेशा आपको ध्यान रखनी चाहिए कि आपको विश्वास होना चाहिए टीचर्स के ऊपर।
वरना
आप कहीं से भी कर रहे हो, किसी भी इंस्टीट्यूट से आप कर रहे हो या कोई से भी आप बुक पढ़ रहे हो, चाहे कहीं से भी कुछ भी आप रेफर करें, तो जहाँ पे आपने एडमिशन ले रखा है, मैं अपनी बात नहीं कर रहा हूँ, मैं जनरली बात कर रहा हूँ कि आप कहीं से भी कर रहे हैं, कुछ भी कर रहे हैं, आपको उनके ऊपर विश्वास होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आपको उनके ऊपर विश्वास नहीं है तो फिर आपको भटकना ही पड़ेगा। आप कभी इधर भटकोगे, कभी उधर भटकोगे, तो फिर उससे कोई फ़ायदा नहीं है। आप प्लेन के अंदर बैठे हो और आपको पायलट के ऊपर भी विश्वास नहीं है तो आपका हंड्रेड परसेंट लैंडिंग है वो सक्सेसफुल नहीं होगी। अगर आपको पायलट पे विश्वास है तो हंड्रेड परसेंट आपका जो लैंडिंग है वो आपकी सक्सेसफुल होगी। इसलिए जहाँ से भी आप पढ़ाई कर रहे हो उनके ऊपर आपको ट्रस्ट होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आपको अपने टीचर्स पे विश्वास है तो हंड्रेड परसेंट आपको सक्सेसफुल या सफलता है वो आपको मिलेगी। AIIMS लवर मैम पंद्रह सौ बयालीस रैंक है आपकी, आप कैटेगरी में देख लीजिए कि कितनी आपकी कैटे, वो कैटेगरी की रैंक, कितनी पोस्ट है, कितने बच्चों ने क्वालिफाई किया है। फिफ्टीन फोर्टी टू है, आपको SAFDARJUNG मिल जाएगा क्या। और सीट्स का मैम मेरे को इतना कंफर्म नहीं है, तो कोई ना कोई AIIMS तो आपको हंड्रेड परसेंट मिलेगा, कोई ना कोई <laughs> हॉस्पिटल तो मिलेगा ही आपको।
नीरा शर्मा ने क्वेश्चन पूछा है, वो बहुत अच्छा है कि सारी कोचिंग्स के यूट्यूब के वीडियोस आते हैं, तो आप पहले सेल्फ स्टडी आपकी होनी ज़्यादा ज़रूरी है मेरे हिसाब से। तो आप सिर्फ क्लासेस के भरोसे मत बैठिए। मैं एक बात आपको बताता हूँ, जो मेरे यहाँ पे एडमिशन भी लेते हैं ऑनलाइन ऑफलाइन में, मैं उनको भी बोलता हूँ कि कोचिंग इंस्टीट्यूट में एडमिशन लेने से कभी सिलेक्शन नहीं होता है, कभी भी नहीं होता है। अगर आपको सिलेक्शन लेना है तो आपको सेल्फ स्टडी भी करनी पड़ेगी। तो आप सिर्फ क्लासेस के बेसिस पे मत बैठिए कि आपने क्लासेस ले ली और आपका सिलेक्शन हो जाएगा, ऐसा नहीं है। क्लासेस लेने के बाद में आपको सेल्फ स्टडी भी करनी पड़ेगी, आपको एमसीक्यू प्रैक्टिस भी करना पड़ेगा, वो सब भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो अगर आपकी सेल्फ स्टडी अच्छी है, आपने सिलेबस कवर अप कर रखा है, तो आपको एमसीक्यू क्लासेस आप ज्वाइन करिए। बाकी है कि लास्ट के अंदर जो क्लासेस आती हैं वो अगर आप ज्वाइन करेंगे तो अगर आपने पहले नहीं पढ़ाई कर रखी तो आपको बहुत कुछ प्रिपेयर हो जाएगा, कंटेंट बहुत कुछ मिलता है लास्ट के अंदर। AIIMS जोधपुर नोट्स की प्राइस ट्वेल्व हंड्रेड है। अगर आप कोरियर से मंगवाना चाहेंगे तो कोरियर के चार्जेस अलग से हैं। अगर आप जोधपुर से हैं तो मुझे बता देना, मैं आपको वहाँ अवेलेबल करवा दूंगा नोट्स। आप जब लास्ट ईयर के अंदर हैं आनंद कुमार जी, तो आपको अब norcet के हिसाब से प्रिपरेशन करनी चाहिए जो फाइनल ईयर के स्टूडेंट्स हैं, ताकि उसके अंदर आपका जो फाइनल ईयर का कंटेंट है वो भी प्रिपेयर हो जाएगा, प्लस आपके norcet की प्रिपरेशन भी हो जाएगी, दोनों चीज़ें आपकी हो जाएगी। दीपांजलि रोहिला ने पूछा है कि आप ऑनलाइन क्लासेस लेते थे या ऑफलाइन, तो मैम, मैम ऑनलाइन की स्टूडेंट है। आपका स्टडी शेड्यूल क्या था?
हाँ, मैंने थ्योरी पहले ही कंप्लीट कर ली थी, फिर उसके बाद मैं रिवीजन को ही मैंने ज़्यादा टाइम दिया था। मेरा स्केड्यूल क्या था, मैं सात आठ घंटे पढ़ती थी मैं, तो लास्ट में तीन घंटे एमसीक्यू को दे, दे दो, बाकी थ्योरी मैं अपना ऐसे ही करती थी। वो इंडिविजुअल होता है खैर ज़्यादा तो, पर यही है कि आप अपना रेगुलर करते रहो, कंसिस्टेंसी आपको मेंटेन करनी है। लगता है कई बार कि नहीं होगा, पर मतलब होपफुल होने, होपफुल रहना है, होपलेस होने से कोई फ़ायदा नहीं है।
नया मैम 2022 norcet के बाद, बाद में मैम ने कॉन्स्टेंटली आपकी प्रिपरेशन करी है, बीच में गैप नहीं दिया है, अपना एक शेड्यूल बनाया है, उसके हिसाब से प्रिपरेशन करी है। क्लासेस एक बार लिए मैम ने, ऑनलाइन का एक ही बार पैकेज इन्होंने लिया था और उसी के अंदर इनका इन्होंने किया था। Nursing beats classes will be in both language Hindi and English, mix होता है, जैसे अभी मैं बोल रहा हूँ आपका, ऐसे ही आपकी क्लासेस होती है।
मैम कुछ स्पीच दो जिससे हम मोटिवेशन मिले उनको, तो आप अभी कुछ बताएंगे आपको मैम, देंगे लास्ट के अंदर, बने रहिए आप। अगर आप जीएनएम हैं तो आपको दो साल का एक्सपीरियंस लेना पड़ेगा पहले aiims में इसके लिए। अगर बाकी चार हॉस्पिटल्स हैं उनके लिए भी आपको एक साल का एक्सपीरियंस होना ज़रूरी है। तो साथ के साथ आप पोस्ट बीएससी भी कर सकते हैं, वो भी बहुत ज़रूरी है। दो हज़ार बाईस में क्या मिस्टेक थी आपकी?
मैं 2022 में मैंने रिवाइज़ नहीं किया था बिल्कुल, मतलब क्लास अटेम्प्ट की थी मैंने, और मैं मतलब क्वेश्चंस भी कर रही थी, मैं ऐसे कर रही थी कि हाँ कर रही हूँ, कंप्लीट कर रही हूँ, बस मैं रिवाइज़ नहीं किया था। मेनली तो मेरी यही दिक्कत थी कि रिवाइज़ नहीं कर पाई थी मैं उस टाइम पे। और नहीं, एक बार आप थ्योरी कर लेते हो उसके साथ साथ क्वेश्चन तो करने ही पड़ेंगे, मतलब क्वेश्चंस करोगे तो आपको पता चलेगा कि कहाँ सही जा रहे हो, क्या दिक्कत है। ये तो बस यही है कि आप ये नहीं कि आप यहाँ से भी थ्योरी पढ़ रहे हो वहाँ से भी थ्योरी पढ़ रहे हो, मतलब अपना जो आपके पास सोर्स है ना उसको लिमिटेड रखो। हाँ, उस पर यकीन है कि हाँ भाई यही पढ़ना है आपको थ्योरी, ये नहीं कि यहाँ से भी थ्योरी पढ़ लूँ वहाँ से भी पढ़ लूँ, यूट्यूब पे कोई क्लास दे रहा है वहाँ से ही पढ़ लूँ, सारे के पढ़ने का कोई ऐसे कोई मतलब नहीं हुआ। हाँ, मैं testseries देती थी, तीन घंटे का टेस्ट देती थी, उसके बाद मेरे जो क्वेश्चन रह जाते थे मैं उनको एक घंटे बैठ के उनका अन, जो मतलब रह- गलत होते थे उनको लिखती भी थी, उनको पढ़ती भी थी सही से।
दीपक जी बोल रहे हैं कि बहुत सारे लोग बोलते हैं टारगेट हाई करो, टारगेट हाई करो, टारगेट, तो बेस्ट कौन सी पी आर यादव है या target high? I think best आपके जो है, जो लास्ट काफ़ी सालों से जो टॉपर्स पढ़ते हैं वो पी आर यादव पढ़ते आए हैं। टारगेट हाई पढ़ने का कोई बेनिफिट नहीं है। टारगेट आप कोचिंग के नोट्स कर सकते हैं, एनक्लेक्स की बुक आप रेफर कर सकते हैं, बेसिक्स अगर आपको क्लियर करना है तो वो पी आर यादव को आप कर सकते हैं।
हाँ,
हम तो ये बाकी जो आपको टीचर्स नोट्स देते हैं उस पर आपको विश्वास होना चाहिए, वो बहुत अच्छे नोट्स हम देते हैं।
बाकी जो आप पढ़ रहे हो उसी को पढ़ो।
तो ये हमारे साथ में थी miss Deepika, all India first रैंक। Once again congratulation, बहुत बहुत बधाई। We are proud of you कि आपने हमारा नाम रोशन किया। और बाकी आप लोगों से एक्सपेक्टेशन है अब कि नेक्स्ट एग्जाम के अंदर आप भी टॉप कर सकते हैं, तो डीमोटिवेट आपको नहीं होना है, चाहे रैंक आपकी कोई सी भी इस बार आई हो या नहीं भी आई है, क्वालिफाई भी नहीं हुए हैं, तो हिम्मत नहीं हारनी है। अगर हिम्मत हार गए तो फिर आप कुछ नहीं कर सकते।
तो आप सीख सकते हैं, लाइव एग्जाम्पल आपके सामने है कि 6000 रैंक होने के बावजूद इस बार इन्होंने टॉप किया है। और अभी आने वाली कुछ सक्सेस स्टोरी के अंदर मैं आपको ऐसे लोगों से भी मिलवाऊंगा कि उन्होंने कितने फेलियर देखे हैं, कितने अटेम्प्ट्स उन्होंने किए हैं, फिर भी उन्होंने सिलेक्शन निकाला है। तो हिम्मत आपको नहीं हारनी है, डिमोटिवेट आपको नहीं होना है। सब, आप सबका सिलेक्शन होगा, हंड्रेड परसेंट होगा। और क्वेश्चन सारे ही करने हैं, इमेज बेस्ड भी करने हैं, वीडियो बेस्ड भी करने हैं। जो टेस्ट सीरीज हमारी है उसके अंदर सारी चीज़ें इंक्लूड हैं। अभी एक टेस्ट सीरीज हम लॉन्च कर रहे हैं जो आपकी ट्वेंटी थर्ड से स्टार्ट हो रही है, उसके अंदर सब इंक्लूड है आपके। एनक्लेक्स बेस्ड क्वेश्चंस भी है, उसके अंदर सिनेरियो बेस्ड क्वेश्चंस भी है, वीडियो बेस्ड क्वेश्चंस भी है, इमेज बेस्ड क्वेश्चंस भी हैं, सब कुछ उसके अंदर इंक्लूड है। अभी एक क्रैश कोर्स भी हम लॉन्च कर रहे हैं सितंबर वाले norcet के लिए, तो वो आप ज्वाइन कर सकते हैं अगर आपको करना है तो। फाइनल वर्ड्स आप स्टूडेंट्स के लिए कुछ कहना चाहते हैं, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं वो वेट कर रहे हैं कि मैम की एक मोटिवेशन स्पीच, तो कुछ वर्ड्स बच्चों के लिए।
भाई मेरा हुआ तो आप लोगों का भी होगा।
हाँ,
ये है, मतलब मेरे को भी लगता था कि मेरा नहीं होगा, पर हो जाएगा। आप बस करते रहो, करते रहो मेहनत, होगा, आप लोगों का भी होगा।
थैंक यू मैम। तो निशा जी की लाइन आपने सुन ली कि भाई मेरा हो सकता है तो आपका भी हो सकता है, तो आपका हो सकता है और हंड्रेड परसेंट होगा। आप अपने आप को भी ये लाइन बोलते रहिए कि मेरा हंड्रेड परसेंट होगा, मेरा सिलेक्शन हंड्रेड परसेंट होगा। टीडीएस आप लीजिए इसकी डोज, दिन में तीन बार आप अपने आप को बोलिए और इतना जोर से आपको बोलना है कि आपके दोनों कानों के अंदर वो आवाज़ जानी चाहिए कि मेरा सिलेक्शन होगा। कभी ये ना बोलें कि यार मेरा नहीं होगा, मेरे से नहीं हो पाएगा, ये लाइन कभी भी ना बोले। आप हमेशा ये बोले कि आपका हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन होगा और होके रहेगा। कैसी भी सिचुएशन हो, कोई भी सिचुएशन हो, आप अपनी सेल्फ स्टडी को, प्रिपरेशन को मत ब्रेक करिए और अपने आप के ऊपर विश्वास रखिए, कॉन्फिडेंस रखिए, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है आपका। सितंबर में है मैम, पाँच सितंबर को नहीं है, सितंबर में ज़रूर है। आ, जेम जी हमारी ऑफलाइन क्लासेस दिल्ली के अंदर हैं, हरियाणा में रोहतक के अंदर हैं, दिल्ली में हमारे चार सेंटर्स हैं, आप आके ज्वाइन कर सकते हैं। अभी न्यू बैच है वो अनाउंस कर रहे हैं हम अगस्त के, जो नेक्स्ट 2024 के जो norcet आ रहा है उसके लिए फाउंडेशन बैच स्टार्ट हो रहे हैं। ऑनलाइन का भी हो रहा है, ऑफलाइन का भी हो रहा है। जो अभी 2023 का जो सेकंड norcet है उसके लिए हम क्रैश कोर्स स्टार्ट कर रहे हैं।
जिनको बहुत अच्छी जिनकी प्रिपरेशन है, किसी कारण से रह गए हैं, वो क्रैश कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। आज या कल में हम डेट अनाउंस कर देंगे तो वो आप ज्वाइन कर सकते हैं। एक हमारी टेस्ट सीरीज आ रही है, वो आप ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आपका कोई पर्टिकुलर सब्जेक्ट अगर आपका वीक है तो हमारे पास में इंडिविजुअल सब्जेक्ट प्लान्स भी हैं, वो भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। अगर मेडिकल सर्जिकल के अंदर पर्टिकुलर आपको कोई सिस्टम चाहिए तो हमारे पास में इंडिविजुअल सिस्टम के भी प्लान्स हैं, तो वो भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। इसके लिए आप हमारी हेल्पलाइन नंबर है nine two seven eight triple four triple zero.